नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और आज है दोस्तों 21 मई 2020 और 21 मई 2020 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो क्वेश्चन रखा है जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, राज्य के किस कृषि संस्थान के द्वारा पैडी एक्स्ट्रा नामक, ठीक है, पैडी एक्स्ट्रा नामक मशरूम की नई प्रजाति विकसित किया गया है? तो पैडी एक्स्ट्रा एक मशरूम की नई प्रजाति है और इसको विकसित किया गया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय, जो कि समस्तीपुर, पूसा समस्तीपुर में है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय समस्तीपुर के मशरूम वैज्ञानिक डॉक्टर दयाराम के नेतृत्व में काम कर रही टीम ने पैडी एक्स्ट्रा नामक मशरूम की नई प्रजाति विकसित की है। और दोस्तों खास बात यह है कि इसका जो खेती होगा वो पुआल पर होगा, ठीक है। फसल काटने के बाद किसान पुआल को खेतों में जला देते हैं, जिससे वातावरण प्रदूषित होता है। और अब इस पुआल का उपयोग मशरूम की खेती के लिए किया जाएगा। और यह जो विधि है इसके उत्पादन के लिए 30 से 38 डिग्री तापमान तथा 90% आर्द्रता उपयुक्त माना गया है, ठीक है। तो अब पुआल का मिसयूज नहीं हो पाएगा, किसान लोग इसे खेतों में न जला के उसे बेच देंगे जो भी मतलब मशरूम का खेती करना चाहते हैं। तो अब नाम है दोस्तों समस्तीपुर का, तो चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा आपका समस्तीपुर जिला, ठीक है। अब देखिए समस्तीपुर जिला और किस किस जिला से सटा हुआ है, तो देखिए ऊपर में दरभंगा हो गया, उसके बाद खगड़िया हो गया, बेगूसराय, पटना, वैशाली और मुजफ्फरपुर, ठीक है। और दोस्तों ये समस्तीपुर और ये जो पटना देख रहे हैं इसके बीच में बहती है गंगा नदी, ठीक है। गंगा नदी बिहार में बक्सर के पास से प्रवेश करती है और भागलपुर कटिहार के पास से बिहार से निकलकर पश्चिम बंगाल में प्रवेश कर जाती है और बीचों बीच बिहार को यह दो भागों में बांट देती है, ठीक है, उत्तर बिहार और दक्षिण बिहार। अब चलिए समस्तीपुर के बारे में कुछ जान लेते हैं, बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों समस्तीपुर जो है ये दरभंगा प्रमंडल के अंतर्गत आता है और समस्तीपुर जिला का मुख्यालय समस्तीपुर में ही है। और दरभंगा प्रमंडल के अंतर्गत दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर जिला आता है, तीन जिला। और समस्तीपुर का प्रमुख नदी बूढ़ी गंडक, कोसी और बलान है। और प्रमुख उद्योग है चीनी, जूट और कागज उद्योग। और समस्तीपुर से जो नेशनल हाईवे गुजरता है एन एच अट्ठाईस है, ठीक है।
चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस जिला में बने देश का पहला अत्याधुनिक हाई पावर विद्युत रेल इंजन का पहली बार परिचालन शुरू किया गया है? तो पहली बार देश का पहला अत्याधुनिक हाई पावर विद्युत रेल इंजन का परिचालन शुरू किया गया है। और ये जो रेल इंजन बनाया गया है ये मधेपुरा में बनाया गया है, ये ऑप्शन इसका सही हो गया, ठीक है। और 1200 हॉर्स पावर का है दोस्तों ये इंजन, रेलवे इंजन, और यह भारत का पहला हाई स्पीड WAG 12 category का इंजन है जिसकी कैबिन पूरी तरह वातानुकूलित है। और मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत भारत में मधेपुरा वह पहली जगह बनी थी जहां फ्रांस की कंपनी ऑल्स्टॉम ने विद्युत रेल इंजन कारखाना स्थापित किया। इस रेल इंजन को मालगाड़ी के साथ पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन से रवाना किया गया है, ठीक है। अब दोस्तों नाम आया है मधेपुरा का, तो चलिए फिर मधेपुरा का लोकेशन देखते हैं बिहार के मैप में। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा आपका मधेपुरा जिला, ठीक है। अब देखिए मधेपुरा जिला और किस किस जिला से सटा हुआ है, तो उत्तर की तरफ देखा जाए तो सुपौल सटा हुआ है, फिर ये अररिया सटा हुआ है, पूरब के तरफ पूर्णिया से सटा हुआ है, दक्षिण में यह भागलपुर से सटा हुआ है और उसके बाद खगड़िया से सटा हुआ है और पश्चिम में अगर देखा जाए तो ये सहरसा से सटा हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों नाम आया है मधेपुरा का, तो चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। तो दोस्तों मधेपुरा जिला का स्थापना 1981 में हुआ है। मधेपुरा जो है वे कोसी प्रमंडल के अंतर्गत आता है और कोसी प्रमंडल के अंतर्गत सहरसा, मधेपुरा और सुपौल ये तीन जिला आता है। और मधेपुरा का प्रमुख फसल धान और जूट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य में AES की वजह जानने के लिए कौन सी टीम विभिन्न कीटों का लार्वा इकट्ठा कर रिसर्च कर रही है, ठीक है। तो उस टीम का नाम है एंटीमोलॉजिकल टीम, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और दोस्तों अभी तक AES यानी इंसेफ्लाइटिस का ठीक से पता नहीं लग पाया है कि जो यह बीमारी है किस कारण से हो रहा है, और यह बच्चों की बीमारी है और हाल ही में रोज न्यूज में देखने को मिल रहा है एक दो बच्चा प्रतिदिन इस बीमारी से मर रहे हैं, ठीक है। तो इसी पे रिसर्च किया जा रहा है, एक टीम है एंटीमोलॉजिकल टीम के द्वारा। और इस रिसर्च के अंतर्गत दोस्तों जहाँ जहाँ पे ये AES का प्रकोप पाया गया है वहाँ से जो कीट होते हैं, कीट पतंग, उसके लार्वा को इकट्ठा किया जा रहा है, ठीक है, जिस पे रिसर्च किया जाएगा। आठ लोगों की टीम AES का पता लगाने के लिए लार्वा ट्रैकिंग का काम कर रही है और CVC trap machine की सहायता से विभिन्न कीटों के लार्वा को ट्रैक किया जा रहा है। तीन महीने तक मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी और मोतिहारी में लार्वा ट्रैक का टीम काम करेगी और लार्वा को रिसर्च के लिए पटना स्थित RMRI lab में भेजा जा रहा है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रूफ टॉप गार्डनिंग या किचन गार्डन, ठीक है, रूफ टॉप गार्डनिंग या किचन गार्डन के लिए राज्य सरकार द्वारा कितना अनुदान दिया जा रहा है? तो पच्चीस हजार रुपया तक का अनुदान दिया जा रहा है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। अगर आप छत पे खेती करते हैं और जो खेती करें उसका लागत अगर पचास हजार रुपया है तो पच्चीस हजार रुपया आपको अनुदान के तौर पे सरकार के द्वारा दिया जाएगा, ठीक है। तो वही है गार्डन, रूफटॉप गार्डनिंग या किचन गार्डन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है, कोरोना जांच के मामले में राज्य का कौन सा जिला अव्वल आया है? तो दोस्तों रोहतास जिला आया है अव्वल, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। रोहतास जिला में अब तक बीस हजार संदिग्ध लोगों की जांच की जा चुकी है। और दूसरा स्थान पे दोस्तों कैमूर जिला है। और राज्य में जो कुल कोरोना का पेशेंट मिल रहा है उसमें इक्यावन परसेंट प्रवासी मजदूर हैं, ठीक है। अब दोस्तों रोहतास आया है प्रथम स्थान पे, यानी सबसे अव्वल आया है। तो चलिए रोहतास के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये रहा रोहतास जिला। अब देखिए रोहतास जिला का सीमा और किस किस जिला से सट रहा है, तो देखिए कैमूर है, बक्सर है, भोजपुर है, अरवल है और औरंगाबाद है, ठीक है। और ये देख रहे हैं औरंगाबाद और रोहतास, इसके बीच में यहाँ से एक नदी प्रवेश करती है बिहार में, जो कि सोन नदी है, ठीक है। तो अब चलिए रोहतास के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो दोस्तों रोहतास जिला का जो मुख्यालय है ये सासाराम में है। रोहतास जिला का स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है और रोहतास जिला जो है ये पटना प्रमंडल के अंतर्गत आता है। पटना प्रमंडल के अंतर्गत बिहार का कुल छह जिला आता है। कौन कौन सा जिला है? तो पटना है, नालंदा है, भोजपुर है, बक्सर, रोहतास और कैमूर है, ठीक है। ये छह जिला पटना प्रमंडल के अंतर्गत आता है। और धुआं कुंड जलप्रपात सासाराम में काव नदी पे स्थित है। दुर्गावती जलप्रपात भी रोहतास जिला में ही है, जिसका ऊंचाई इक्यानवे मीटर है और इसे खादर कोह प्रपात भी कहा जाता है। यानी दुर्गापति जलप्रपात, दुर्गावती जलप्रपात को खादर कोह प्रपात भी कहा जाता है। दुर्गावती जलाशय योजना रोहतास व कैमूर जिला में है और कैमूर जिला, कैमूर अभ्यारण्य रोहतास जिला में है, जिसका स्थापना 1979 में हुआ था। Bihar state hydraulic power corporation एक पनबिजली परियोजना है जो कि रोहतास के श्रीखीरा नामक स्थान पे है। और शेर शाह का मकबरा सासाराम में है, जो कि रोहतास जिला का मुख्यालय है सासाराम, और यही सासाराम में शेर शाह सूरी का मकबरा है। और सासाराम के पूरब में चंद्रपीर पहाड़ी है, जहाँ पे अशोक के शिलालेख मिले हैं। और पायराइट्स का यह प्रमुख खनिज भंडार यहाँ पे है, मतलब पूरे भारत में सबसे ज़्यादा पायराइट्स रोहतास जिला में ही पाया जाता है। और डालमिया नगर सीमेंट कारखाना भी रोहतास में है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 18 मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस मनाया गया है। तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2020 का थीम क्या है? ठीक है, तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2020 का थीम है museum for equality diversity and inclusion. ठीक है, museum for equality diversity and inclusion, B option इसका सही हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आंगनवाड़ी सेविका व सहायिका की कोविड 19 संक्रमण से मौत होने पर उसके आश्रित को 50 लाख रुपया का अनुग्रह अनुदान राशि दिया जाएगा। तो यह जो 50 लाख रुपया का अनुग्रह अनुदान राशि दिया जाएगा यह किस योजना के तहत दिया जाएगा? तो इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना और इसी के तहत दिया जाएगा पचास हजार रुपया, सॉरी पचास लाख रुपया। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला क्वेश्चन था, राज्य में मछुआरों को वित्तीय सहायता देने के लिए कौन सा कार्ड जारी किया जाएगा? तो मत्स्य क्रेडिट कार्ड, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और कल का दूसरा क्वेश्चन था, केंद्र सरकार ने आर्थिक पैकेज के द्वारा राज्यों की मांग पर कर्ज लेने की सीमा राज्य के जीडीपी का तीन प्रतिशत से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत कर दिया है। तो इसके अनुसार बिहार कितना अतिरिक्त ऋण ले सकेगा? तो बारह हजार नौ सौ बाईस करोड़ रुपया, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल के प्रश्न का सही उत्तर हो गया दोनों का सी। आज का रिवीजन का क्वेश्चन है, BIHAR POLICE अकादमी राजगीर में प्रशिक्षण के दौरान अव्वल आने वाले डीएसपी व एएसआई को किस अलंकार से पुरस्कृत किया जाएगा? और आज का दूसरा क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत राज्य में बने सड़क के निरीक्षण के लिए कौन सा ऐप लाया गया है? तो इस दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो KHABARI APPLICATION पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन आपको शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और KHABARI APPLICATION का लिंक दोस्तों वीडियो को वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और बहुत सारे लोग कमेंट करके बता रहे हैं सर मंथली PDF दीजिए, तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे मंथली PDF का लिंक दिया गया है, आप वहां पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। या टेलीग्राम पे भी पोस्ट किया जा चुका है, ठीक है, वहां से भी आप अप्रैल में जनवरी से लेकर अप्रैल महीने तक का PDF मंथली PDF आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।